नमस्कार दोस्तों, आज अपन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, वो है mission indradhanush. तो इसके डिटेल के बारे में पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो के एंड तक बनी रहिएगा। तो जानते हैं mission indradhanush क्या है। जिस प्रकार से इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, उसी प्रकार से इसका मकसद है। इसकी जो लॉन्चिंग है वो है 25 दिसंबर 2014। इसको लॉन्च किया गया 2014 के अंदर। इसका जो मेन पर्पज है, जो मोटिव है, वो क्या है? Vaccination against seven killer disease. जो सेवन किलर डिजीज है उनके अगेंस्ट वैक्सीनेट करना इसका मेन पर्पज है। कौन कौन सी होती है सेवन किलर डिजीज? तो इनको याद रखने का एक छोटा सा तरीका आपको ध्यान रखना है, वो कौन सा है? DPT, PMT and hepatitis B. तो यहाँ पर देखेंगे D for diphtheria, P for pertussis, T for tetanus, P for polio, M for measles and T for TB and again hepatitis B. तो ये सेवन किलर डिजीज है जिनके अगेंस्ट यहाँ पर वैक्सीनेट इसके अंतर्गत अपन करते हैं। आगे चलते हैं, लॉन्च किसके द्वारा किया गया? वो है जेपी नड्डा जी, जो अपने उस टाइम के हेल्थ मिनिस्टर रहे थे। इसका जो टारगेट एज ग्रुप है वो क्या है? जितने भी छोटे बच्चे हैं दो साल तक के, under two years and pregnant womens. तो यहाँ पर फुल इम्यूनाइजेशन यहाँ पर अपन करते हैं, coverage up to two years child and pregnant women woman जो भी गर्भवती महिलाएं हैं और दो साल तक के जो बच्चे हैं उनको अपन यहाँ पर वैक्सीनेट करते हैं mission indradhanush के द्वारा। नेक्स्ट, लॉन्चिंग इसकी 25 दिसंबर 2014 को हुई, लेकिन समय के साथ साथ इसके अंदर कुछ अपडेट किए गए और इसको रिवाइज किया गया, जो इस तरीके से है। सबसे पहला यहाँ पर रिवाइज 8 अक्टूबर 2017 को किया गया, जो किसके द्वारा किया गया? पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। इसको एक स्पेसिफिक नाम दिया गया, जो क्या नाम है? इंटेंसिफाइड mission indradhanush, जिसको अपन शॉर्ट में क्या बोलते हैं? आईएमआई के नाम से अपन जानते हैं। दूसरा, यहां पर इसको फिर से 2017 के बाद में रिवाइज किया गया और उसकी डेट जो है वो है 2 दिसंबर 2019 को इसको दोबारा से रिवाइज किया गया। और इसको अपन किस नाम से जानते हैं? आईएमआई 2.0 के नाम से अपन जानते हैं, इंटेंसिफाइड mission indradhanush. और ये रिवाइज किसके निर्देशन में किया गया? बाय हर्षवर्धन जी, जो अपने हेल्थ मिनिस्टर रह चुके हैं। इसके बाद में अगर अपन बात करें, इसको 2019 के बाद में फिर से रिवाइज किया गया फेब 2021 के अंदर, और जिसको अपन आईएमआई 3.0 के नाम से जानते हैं। इसके अंदर क्या हुआ कि immunize those women and child who are missed RI routine immunization से जो वंचित रह गए थे due to COVID 19 pandemic. Covid 19 pandemic के कारण जिन गर्भवती महिलाओं को और छोटे बच्चों को वैक्सीनेट नहीं कर पाए थे उनको फुल कवरेज के साथ, मतलब फुल इम्यूनाइज यहाँ पर अपना टारगेट इसके अंतर्गत रहा है फेब 2021 के अंतर्गत, जिसको अपन IMI 3.0 के नाम से जानते हैं। इसके बाद में फिर से इसको रिवाइज किया गया फेब 2022 में, जिसको अपन IMI 4.0 के नाम से अपन जानते हैं। और ये किसके द्वारा किया गया? बाय मनसुख मंडाविया के द्वारा, जो अपने सेंट्रल हेल्थ मिनिस्टर है। तो इसके द्वारा फेब 2022 में IMI 4.0 लॉन्च किया गया। तो ये जो छोटा सा टॉपिक है अपना mission indradhanush, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमसे जुड़े रहिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.